अगर आप भी तैयारी कर रहे हैं उत्तराखंड प्रोविंशियल सिविल सर्विसेज की या फिर कोई भी एग्ज़ाम जो उत्तराखंड बेस्ड हो, तो आप हमारी ये वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ उत्तराखंड के एमसीक्यूज़ के बारे में, यानी उत्तराखंड से रिलेटेड कोई भी एमसीक्यूज़ हो। ये वीडियो एक स्पेशल एडिशन है एग्ज़ाम के लिए और इस वीडियो को मैंने काफ़ी सारे पार्ट्स में डिवाइड किया है, जिसमें कि मैंने हिस्ट्री से संबंधित, जियोग्राफी से संबंधित या उत्तराखंड के हर एक लेसन से संबंधित एमसीक्यूज़ कलेक्ट किए हैं। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं आपको कम से कम समय में ज़्यादा जानकारी दे सकूं। उम्मीद करूंगा कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी और तब तक आप मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ दूसरों को ये वीडियो शेयर करें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनवर सिंह और मेरे चैनल का नाम है BEST NOTES TUTORIALS। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। डे सोलह का पहला एमसीक्यूज आप लोगों के लिए, उत्तराखंड राज्य में कृषि मापने या नापने का पैमाना क्या है?
ये है
यानी मीटर एवं सेंटीमीटर में, गज व फीट, नाली मुट्ठी और बीघा या बीघा आप कह सकते हैं वह बिस्वा। तो आपका जो सही आंसर है वो है नाली व मुट्ठी। उत्तराखंड राज्य की बात किया जाए तो वहाँ की जो कृषि की खेती होती है उसको नापने का जो पैमाना है वो है नाली व मुट्ठी। Option number C is right answer. अगला एमसीक्यूज है, उत्तराखंड राज्य में एक नाली जमीन कितने वर्ग मीटर के बराबर होती है? 200 वर्ग मीटर। अगला एमसीक्यू है, भगवान शिव के 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक ज्योतिर्लिंग उत्तराखंड के किस स्थान पर स्थापित है? हरिद्वार में, ऋषिकेश में, बद्रीनाथ में और केदारनाथ में। ऑप्शन नंबर डी आपका इसमें सही आंसर है, केदारनाथ में। भगवान शंकर पांडवों की भक्ति और दृढ़ संकल्प देकर उस समय प्रसन्न हो गए थे और भगवान शिव ने उन्हें तत्काल दर्शन देकर पांडवों यानी पांडवों को पाप मुक्त कर दिया। उसी समय से भगवान शंकर की बैल की पीठ की आकृति पिंड के रूप में वहाँ पे श्री केदारनाथ जी में पूजी जाती है। अगला एमसीक्यू है, निम्न पंच केदार में से कौन रुद्रप्रयाग में है? केदारनाथ, तुंगनाथ, मदमहेश्वर नाथ और उपयुक्त सभी। अब चूँकि पंच केदार आपके उत्तराखंड राज्य में ही हैं तो वहाँ पे अभी एमसीक्यू ये बता रहा है कि केदारनाथ, तुंगनाथ और मदमहेश्वर क्या रुद्रप्रयाग में है, तो आपका ऑप्शन नंबर डी आपका इसमें सही आंसर है, उपयुक्त सभी, यानी हाँ ये केदारनाथ, तुंगनाथ और मदमहेश्वर सभी रुद्रप्रयाग में हैं। और इसी के साथ हम बात करेंगे पंच केदार की, तो पंच केदार हैं आपके, जैसे हम कह सकते हैं कि केदारनाथ हो गया आपका, तुंगनाथ हो गया, रुद्रनाथ हो गया, मदमहेश्वर हो गया और एक और है कल्पेश्वर। ये सभी आपके पंच प्रयाग हैं, और सॉरी पंच केदार हैं।
अगला एमसीक्यू है, पर्यटन क्षेत्र खिरसू उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है? टिहरी में, पिथौरागढ़ में, पौड़ी में और चमोली में। अब आपका इसमें जो सही आंसर है वो है पौड़ी ज़िले में। होपफुली आपको ये पता होगा, जो खिरसू है वो उत्तराखंड के पौड़ी ज़िले में स्थित है। अगला एमसीक्यू है, निम्नलिखित में से किस चित्रकार का संबंध गढ़वाल शैली से नहीं है? हीरालाल, मंगतराम, ज्वालाराम, मंगलराम। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, मंगल राम। ये गढ़वाल शैली से इनका संबंध नहीं है। अगला एमसीक्यू है, देवी धुरा मेला उत्तराखंड के किस शहर में लगता है? पिथौरागढ़ में, हरिद्वार में, चंपावत में, उधम सिंह नगर में। तो आपका जो सही आंसर है वो है सी, चंपावत में। देवी धुरा मेला उत्तराखंड के चंपावत ज़िले में लगता है। मैंने इस पे एक वीडियो बना रखी है, होपफुली कि आपने वो देखी होगी। अगला एमसीक्यू है, वर्ष 2011 के अनुसार उत्तराखंड में सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर वाला जिला कौन सा है? तो वो है Udham Singh Nagar. Option number A is right answer. अगला एमसीक्यू है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या घनत्व के संबंध में उत्तराखंड का भारत में कौन सा स्थान है? पच्चीसवां, सत्ताईसवां, अट्ठाईसवां और तीसवां। तो इसमें जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, पच्चीसवां। अभी इन सीरीज़ में आपके कुछ एमसीक्यूज रिवीजन के तौर पे हो रहे हैं, क्योंकि मैंने आपको पहले से इनको क्लियर कर रखा है, तो आप ध्यान से इनको देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। यदि आपके पीडीएफ है, आपके पास पीडीएफ है तो और भी बेटर होगा। अभी तक आपके पास पीडीएफ नहीं आया तो आप ग्रुप में जुड़ सकते हैं। कमेंट सेक्शन के फर्स्ट कमेंट में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है आपके लिए, राजी जनजाति के अधिकांश लोग उत्तराखंड के किस शहर में निवास करते हैं? पिथौरागढ़ में, देहरादून में, पिथौरागढ़ में, चमोली में और उधम सिंह नगर में। तो आपका जो सही आंसर है वो है Pithoragarh. Option number B is right answer. अगला क्वेश्चन है, भागीरथी को किस स्थान पर गंगा के नाम से जाना जाता है? विष्णु प्रयाग में, देवप्रयाग में, कर्णप्रयाग में, रुद्रप्रयाग में। अब चूंकि यहाँ पे भागीरथी और अलकनंदा मिलती है, यानी इनका यहाँ पे भागीरथी और अलकनंदा का संगम होता है, तो यहाँ से आगे जो नदी बनती है वो बनती है आपकी गंगा नदी। Option number B is your right answer, Devprayag.
अगला एमसीक्यू है, खतलिंग ग्लेशियर कहाँ पर स्थित है? पिथौरागढ़ में, टिहरी में, उत्तरकाशी में और अल्मोड़ा में। तो आपका जो सही आंसर है वो है टिहरी। खतलिंग ग्लेशियर की जो लोकेशन है वो है टिहरी गढ़वाल में। अगला जो एमसीक्यू है वो है रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान का नाम बदलकर जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान कब किया गया था? उन्नीस सौ सत्तावन में, उन्नीस सौ अट्ठावन में, उन्नीस सौ उनसठ में और 1960 में। तो आपका सही आंसर है उन्नीस सौ सत्तावन। Option number A is your right answer. Jim Corbett राष्ट्रीय उद्यान का नाम सन अट्ठा उन्नीस सौ सत्तावन से पहले रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान था। अगला एमसीक्यू है, पर्वतीय क्षेत्रों में सीढ़ीनुमा खेती के लिए सीढ़ियां अधिक से अधिक कितने प्रतिशत भूमि के ढाल तक बनाई जाती हैं? तो वो है पंद्रह प्रतिशत। आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला एमसीक्यू है, अल्मोड़ा का नाम Guinness book of world records में किस पौधे को उगाने के लिए दर्ज है? अल्मोड़ा का नाम मक्का है, तिल है, मिर्च है और गेहूं है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर है मिर्च। उत्तराखंड राज्य में भकार शब्द का उपयोग किस हेतु किया जाता है? तो ऑप्शन ए है जल संग्रह हेतु, फल रस संग्रह हेतु, खाद्यान्न संग्रह हेतु, दुग्ध संग्रह हेतु। तो इसमें जो सही आंसर है वो है खाद्यान्न संग्रह हेतु। Option number C is right answer. Uttarakhand राज्य में एक शब्द का प्रयोग होता है भकार, उस वो किया जाता है खाद्यान्न संग्रह के लिए। अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड राज्य का जोशीमठ ओली रोपवे कब शुरू किया गया था? सितंबर उन्नीस सौ बयानवे में, सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे में, सितंबर उन्नीस अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में, नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे में। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे। Option number C is your right answer. Uttarakhand यानी जोशीमठ में जो ओली रोपवे लगाया गया लग रहा है। अब अगला एमसीक्यू है, पर्यटन क्षेत्र खिरसू उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है? आपको पता होगा, कृपया कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हैं। अगला एमसीक्यू है, झाड़ झाल बिड़ाई दामामा तथा मुरयो क्या है? उत्तराखंड के जो धार्मिक स्थल, उत्तराखंड की पहाड़ियाँ, कुमाऊं के वाद्य यंत्र और आभूषण। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है कुमाऊं के वाद्य यंत्र। C, option number C is your right answer. अगला एमसीक्यू है, निम्न में से कौन व्यक्ति गढ़वाली चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है? Kishori Lal, Mahidhar Dangwal, Maularam, Mukundi Lal. Option number C आपका सही आंसर है मौलाराम।
तो दोस्तों I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आया तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आप सभी लोगों के एग्ज़ाम के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं एवं हार्दिक बधाइयाँ। Thank you for watching. Stay connected, stay blessed.